हे दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो अभी जो हम रिपब्लिक का रिव्यू करेंगे जो कि जी फाइव पे प्रीमियर हुआ है, Telugu language with English subtitle. इसका लेंथ जो है दो घंटा थर्टी टू मिनट का है। इसके स्टार कास्ट में आपको साई धर्म तेज, ऐश्वर्या राजेश, उसके बाद राम्या कृष्णा, जगपति बाबू है। ये मूवी जो है डायरेक्टेड बाय जो है देवा कट्टा। तो देवा कट्टा का इससे पहले मैंने वेनेला, उसका प्रशांतम, उसका हिंदी रीमेक भी हुआ था, उसके बाद जो है ऑटो नगर सूर्या, तो सभी मैंने मूवी देख रखा है। तो उन्होंने जो इसको रिटर्न भी किया है, डायरेक्टेड किया है, स्क्रीन प्ले भी इसे लिखा है। तो चलिए बात करते हैं मूवी का। तो इस मूवी में अगर एक सेंटेंस में बोलूँ ना इस मूवी के बारे में, तो ये जो है मास प्लस क्लास दोनों के लिए जो ये मूवी है। इसमें जो है आफ्टर इंडिपेंडेंस, जब से हमारा कंट्री फ्री हुआ है तब से जो हमारा डेमोक्रेसी, स्पेशली जो उसका जो एडमिनिस्ट्रेटिव होता है मशीनरी सब, वो सब कैसे वर्क करता है वो पूरे तरीके से इसमें दिखाता है। किस प्रकार से जो है अगर आप उस सिस्टम से बाहर जाते हो तो आपका भाई इल लगने वाला है। तो जिस प्रकार से इसमें कैरेक्टर लिखा गया है सूर्या का, थ्रू आउट द मूवी जो आप उससे कनेक्ट कर लोगे। जिस प्रकार से मतलब उसका और उसका फादर का स्टार्टिंग में जो है मतलब बोल सकते हो कि छत्तीस का आंकड़ा देखने को मिलता है, उसका रीज़न भी दिखाता है क्यों। फिर जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ता है, फिर जो ऐश्वर्या राजेश का एंट्री, फिर क्लाइमेक्स का जो सीन होता है, तो ये जो है आपको हमारे जो इंडियन डेमोक्रेसी है उसका बहुत जगह पे आपको रियलिटी शो करता है बहुत अच्छे तरीके से, और बहुत जगह पे जो आपको मासी एलिमेंट भी देखने को मिलता है। उसके बाद बोलूँ ऐश्वर्या राजेश का कैरेक्टर, तो इस प्रकार का कैरेक्टर ना भाई हमारे इंडियन मूवीज़ में जो बहुत कम एक्ट्रेस होती है ना जो निभाना चाहती है, जिस प्रकार से ऐश्वर्या राजेश का कैरेक्टर इसमें लिखा गया है, उनके लिए भाई अप्रिसिएशन बनता है कि बंदी ने जो है एक्सेप्ट किया उस रोल को, वरना बहुत सारे एक्ट्रेस जो उसको एक्सेप्ट नहीं करती जिस प्रकार का रोल है। और उन्होंने एक अच्छी परफॉर्मेंस दी है थ्रू आउट द मूवी, उनका परफॉर्मेंस मेरे को काफ़ी लाजवाब लगा है। उसके बाद बोलूँ जगपति बाबू, तो ऑलवेज निगेटिव रूप में जो है उनको निगेटिव रोल में ही देखा गया, इसमें भी है, बट इसके साथ साथ जो है उनका पॉजिटिव वाइब भी दिखाता है कि वो जो निगेटिव हो जाते हैं मतलब वैसा बन जाते हैं, उसका रीज़न भी जाके जो है आफ्टर टू आवर्स जो दिखाता है रीज़न, वो वाला चीज़ जो है आपको टच ही कर जाएगा। उसके बाद उन दोनों का जो बॉन्ड होता है जगपति बाबू का और साई धर्म तेज का, मेरे को काफ़ी कनेक्टेड लगा यार। उसके बाद बोलूँ राम्या कृष्णा का, तो राम्या कृष्णा को भी इसमें मतलब एक निगेटिव रूप में शुरू शुरू में दिखाया जाता है, बट उनका जब स्टोरी रिवील होता है ना तो इसमें आप मतलब एक ही चीज़ बोल सकते हो कि वो भी निगेटिव नहीं रहती है, सिस्टम ही नहीं मतलब बोल सकते हो कि इसमें विलेन रहता है, और वो जो है उसी का अपना पात्र जीते जाती है। जिस प्रकार से राम्या कृष्णा का कैरेक्टर लिखा गया, I love that यार, सही से मतलब वो प्रेजेंट करती है कि हाँ भाई हमारा लीडर्स जो है।
अगर उनको वोट्स के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं और आपके मतलब वो, वो डोंट भाई वो don't giving fuck anyone कि आपके साथ क्या होने वाला है, आपको क्या इससे क्या मतलब आप पे जो है इससे क्या असर होगा, क्या इफ़ेक्ट होगा, उन लोग को कोई लेना देना नहीं है। वो लोग एक बार भी नहीं सोचते हैं, समझे ना। तो मतलब मेरे को जो है पूरा कैरेक्टर सभी का काफ़ी अच्छा लगा है। और मासी का बोलूँ तो इसमें जो बहुत सारा सीन आपको देखने को मिलेगा, डांस नंबर चाहे फाइट सीन, वो सब सीन जो है एकदम मासी है। तो फर्स्ट हाफ हो गया या सेकेंड हाफ, दोनों तरीके से आपको हुक एंड क्रूक रखता है, एकदम इंगेजिंग करके रखेगा, आप कनेक्टेड हो जाओगे थ्रू आउट द मूवी. उसके बाद बोलूँ तो राहुल रामाकृष्णा, भाई बंदे का परफॉर्मेंस छोटा सा मतलब उनका कैरेक्टर था, रोल था, बट उन्होंने जो है काफ़ी अच्छे से निभाया है। उनका मैंने आज तक बहुत सारा मूवी में देखा, कॉमेडी काफ़ी अच्छा करते हैं, सीरियस रोल जो है काफ़ी अच्छा करते हैं। जो जी फाइव पे शायद जैसे नेट आया था जो मैंने देखा था, उसका रिव्यू नहीं किया था, तो उसमें परफॉर्मेंस यानी बहुत सारा मूवी में तो वो कॉमेडी बहुत अच्छे तरीके से करते हैं, सीरियस रोल बहुत अच्छे से निभाते हैं सिंसियरली। या फिर क्या था यार जो महेश बाबू का था ना सीएम वाला, क्या था यार उसका नेन्नू क्या था यार, याद नहीं यार, नेन्नू भरतम कुछ था भारतम, याद नहीं आ रहा, तेलुगु नाम है ना यार, भूल जाता हूँ। तो वो वाला में भी उनका जो एक सीरियसनेस वाला रोल था वो काफ़ी अच्छे तरीके से निभाते, तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। डायरेक्टर का बोलूँ तो डायरेक्टर लाजवाब है यार, जिस प्रकार से वो मतलब बनाते हैं मूवी, एक्चुअली में लोगों को देखना चाहिए। पता नहीं इतना हाइप क्रिएट इस मूवी के लिए क्यों नहीं है, क्योंकि पता नहीं लोगों को भाई वो आइटम नंबर, वो मास नंबर, वो सॉन्ग, वो सब मतलब हद से ज़्यादा नहीं मिला है, बट इसमें लोगों को देखना चाहिए मूवी यार। ये सब इसमें जो सोशल मैसेज देखने को मिलता है उसके लिए तो मूवी को जो है मोस्ट मतलब मोस्टली बंदे को देखना चाहिए, मस्ट वॉच मूवी है कि हमारा सोसाइटी जो वर्क कैसे करता है, डेमोक्रेसी वर्क कैसे करता है हमारा, ये जिसके लिए ज़रूर देखना चाहिए। और रिटर्न स्टोरी जो है मेरे को काफ़ी अच्छा लगा है, ये जो है आपको इंगेज करके रखेगा through out the movie, written अच्छे तरीके से है, एवरी एक्टर का परफॉर्मेंस सही है, साई धरम का तो टॉप नॉच है यार, मैंने आज तक उसका बहुत सारा फिल्म, फिल्म देखा बट इसमें मेरे को काफ़ी अच्छा लगा उसका। उसके बाद बोलूँ तो रिटर्न स्टोरी बहुत अच्छा था, स्क्रीन प्ले इंगेजिंग है, डायरेक्शन इंजॉयबल है, और जो फैक्ट दिखाया गया है इसमें दम रियलिटी के क्लोज है, तो इसको मिस मत करो, जाओ देखो। अगर आप तेलुगु के साथ कंफर्टेबल हो, सबटाइटल के साथ कंफर्टेबल हो, वरना वेट कर लो कब हिंदी में आता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।